तो आज हम लोग बहुत लंबेड ट्राफिक में फस गये हैं लगभग 10-15 किलो मेटर पार कर चुके हैं ट्रक का लाइन इतना लंबा लाइन की पूछो मत हम लोग को कम से कम यहां पैतालेस मिनट हो गया 10 किलो मेटर भी पारने किये हैं पैतालेस मिनट में हम लोग इतने लंबे ट्रक की लाइन मेरी तो सब्र की सीमा ही खतम हो जारी है स्कूल पहुंचना है टाइम से लेकिन पता ने पहुंच पाएंगे कि ने हम लोग क्योंकि इतना ज्यादा ट्राफिक एक घंटे हो गए मेरे को चिंता हो रही है कि कर मेरे हस्बेंट कैसे वापस आएंगे मेरे कुछ जोड़के अकेले ही ते वाल अगर ट्राफिक रहा तो अकेले बैठे बैठे तो बहुत ही ज्यादा ट्राफिक है अभी तो पता नहीं सामने भी जगह है कि ने जाने के लिए बहुत लंबी लाइन है ऐसा पहली बार फसी हूं मैं और एक बार फसी थी जब मैं बस में बैठी थी तब आधे घंटे तक ट्राफिक में फसी थी आज दूसरी बार है तिखाओ आधे लग रहे मैं पैदल चली जाओ रहा है अगर पैदल चलना बेटर लग रहा है क्या करे सबज लिया रहे है क्लियर नहीं हो रहा है हो तो एक्च्वल में जो जाम लगा था उतो खुलने वाला नहीं था पांच घंटा लग जाएगा बोले खुलने में तो हम लोग यह यहां से एक सौटकट लिये है हम लोग को बताया गया कि सिदे उर्दना में निकालेगा तो हम लोग यह कार को फॉलो कर रहे हैं पिछे पिछे जा रहे हैं इसके अब देखते हैं उर्दना कब पहुंचेंगे नया रोड है हमारे लिए यह पता नहीं से हम लोग सही भी जा रहे हैं कि नहीं मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा है तरह माल इधर है तो तरह माल से होते हैं इधर चाला है तो हम लोग उस कार को फोलो कर रहे हैं वो जहां लेके जाएगा वहां दिख लेंगे हम लोग तो जाम की वेज़े से हम लोग को यह सौटकट अपना ना पढ़ा सौटकट बोले उन लोग ट्रक वाली भाईया लोग लेकिन पता नहीं सौटकट है कि क्या है सौटकट तो नहीं होगा लेकिन यही एक रास्ता बचा था तो आज हम लोग को लग रहा था कि बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे लेकिन जल्दी नहीं पहुंच पाएं आज तो हम लोग ज्यादा लेट हैं लग रहा है तो गंटे लग गए हम लोग को जाम में फसे फसे तो गाइस अभी हम लोग पिछ रोड पकड़ लिये हैं अब देखते हैं यह लोग अहन अधी से तो पहुंच गये हैं अब प्रॉस करते है और सिदे चलते हैं आज हम लोग बहुत ज्यादा लेट हैं